Hello everyone, welcome to black mirror horror. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए Jinnjadi की हॉरर स्टोरी का पार्ट 2 लेकर आई हूँ। अगर आपने इस कहानी का पार्ट 1 नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले आप पार्ट 1 देख लीजिए, वरना आपको आगे की कहानी समझ में नहीं आएगी। और अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आगे की कहानी। मैंने अपने सभी कमीने दोस्तों से बात की, लेकिन कोई भी संग चलने को राज़ी नहीं हुआ। सभी के पास कोई ना कोई बहाना या यूँ कहूँ काम था। अब तो अकेले ही निकलना होगा। कोई नहीं, देखते हैं कौन सी कहानी हमारा इंतज़ार कर रही है। आखिरकार एक महीने बाद मैं फारूक नगर जाने वाली बस में बैठा हुआ था। मेरी सीट विंडो वाली थी और बगल वाली सीट खाली थी। मैं भी फिल्मी स्टाइल में दुआ कर रहा था कि कोई खूबसूरत नाज़नीन मेरी बगल में शिरकत करे। शायद दुआओं में इतना दम नहीं था। मेरे बगल में मेरी ही उम्र का एक लड़का आकर बैठ गया। उस पर हल्की सी नज़र मारकर मैंने अपनी किस्मत को कोसा और मुंह फेर कर बाहर देखने लगा। अब एक लड़के को भी क्या देखना। 5 मिनट बाद बस ने अपनी राह पकड़ ली। उस लड़के ने जब आगे से ही दुआ सलाम की तो मुझे भी जवाब देना पड़ा। फिर तो बातों का जो सिलसिला चल पड़ा, मुझे लगा ही नहीं मैं उससे पहली बार मिल रहा हूँ। वो लड़का बिल्कुल मेरी ही तरह मस्त मौला और ज़हीन व्यवहार का मालिक निकला। सबसे ख़ास बात उसकी बातों ही बातों में शायरी करने की आदत, सोने पे सुहागा, लाजवाब। बस आधा सफ़र ख़त्म करके एक ढाबे के सामने रुकी, तब जाकर हम दोनों को वक्त का पता चला। फिर मैं बोला, यार तब से इतनी बातें कर ली पर तुम्हारा नाम तो पूछना ही भूल गया। वो मुस्कुरा कर बोला, वो तो हमने भी नहीं पूछा। मैंने भी मुस्कुरा कर जवाब दिया, मेरा नाम आरिफ, आरिफ खान है, खुदाई में यकीन रखने वाला। जवाब में वो भी बोला, नाकाबिले तारीफ़ हमारी भी नहीं, अक्सर दुआओं में हमें ही पढ़ा जाता है। ज़फ़र, ज़फ़र खान नाम है हमारा। वाह क्या बात है ज़फ़र मियाँ। ये कहने के साथ ही मैंने इस बार उसे बड़े गौर से देखा। उसकी हरी आंखों में एक अलग ही चमक थी जो उसे औरों से जुदा शख्सियत बना रही थी। चलो फिर इस नई दोस्ती के नाम एक एक चाय हो जाए, मैंने बेतकल्लुफ़ी के साथ बोला। बिल्कुल, ज़फ़र भी मेरे साथ बस से उतर गया। मैंने ढाबे वाले को 2 चाय का ऑर्डर दिया और ज़फ़र की तरफ मुखातिब हुआ, और बताइए ज़फ़र मियाँ, आप काम क्या करते हैं? ज़फ़र मुस्कुरा कर, जो मन में आए वो काम कर लेते हैं। फ़िलहाल तो बच्चों को सीख देने मतलब पढ़ाने का काम कर रहे हैं। थोड़ा उब गए थे तो निकल पड़े अपने पारिवारिक मित्रों से मिलने फारूक नगर।
सही है भाई, लेकिन हमें कोई सीख मत देने लगना, मुश्किल से पीछा छूटा है। और ये कहकर मैं ज़ोरों से हंस दिया। ज़फ़र भी केवल मुस्कुरा कर रह गया और बोला, आप बताओ जनाब, किस तरह अपने वक्त को काटते हो? फिर मैंने उसे अपने बारे में बताया और फारूक नगर जाने की वजह भी। वजह एक कहानी की तलाश। इसी बीच ढाबे वाला चाय रखकर चला गया। ये काम तो बड़ा रोमांचक साउंड कर रहा है, वो बोला। हाँ वो तो है, कहानियों की तलाश में यहाँ वहाँ सफ़र करता रहता हूँ। हर जगह की अपनी एक कहानी होती है, उसे अपने शब्दों में ढालकर लोगों तक पहुँचा देता हूँ, मैंने कहा। तो फिर फारूक नगर में कहाँ ठहरे हैं आप? ज़फ़र मियाँ चाय की चुस्की लेते हुए बोले, होटल मैरीगोल्ड में। क्यों, कोई रिश्तेदार नहीं है क्या वहाँ? ज़फ़र उत्सुकता दिखाते हुए बोला। इधर मुझे काफ़ी देर से लग रहा था कि कोई मुझ पर नज़र रखे हुए है। मेरा पूरा ध्यान इधर उधर नज़र मारने में था, शायद वो नज़र रखने वाला दिख जाए। ज़फ़र ने मुझे हिलाकर पूछा, क्या हुआ, किसकी तलाश में आपका ध्यान भटका हुआ है आरिफ? अरे नहीं कुछ नहीं, तुम बताओ, कुछ पूछ रहे थे क्या? मैंने अपनी हड़बड़ाहट छुपाते हुए जल्दी से उससे पूछा। उसने गहरी नज़रों से मुझे देखा, फिर कुछ पलों बाद बोला, मैं ये पूछ रहा था कि कोई रिश्तेदार नहीं है क्या वहाँ? मैंने नहीं में गर्दन हिलाते हुए कहा, वैसे तो अब वहाँ हमारा कोई रिश्तेदार नहीं है, लेकिन एक ज़माने में हमारे पुरखे मतलब दादा परदादा वहाँ रहते थे। ये आजमनगर तो हमारे बाप दादाओं का ननिहाल था। कभी वो लोग यहाँ आकर बस गए और यहीं के होकर रह गए। पता नहीं क्या बात थी ज़फ़र मियाँ में, मैं पहली मुलाकात में अपनी बातें उन्हें बता रहा था। एक अपनापन सा लग रहा था उसके साथ। अचानक ज़फ़र की नज़र ढाबे की कोने वाली दीवार की तरफ पड़ी। वो कुछ देर तक उस दिशा की ओर गौर से देखता रहा, फिर एकाएक आरिफ से बोला, आरिफ हम बस अभी आए। आरिफ, अचानक कहाँ ज़फ़र मियाँ? ज़फ़र दो उंगली से इशारा कर आंख मारते हुए दिल दिया गल्ला करने। आरिफ ज़फ़र की इस हरकत पर बेतहाशा हंस दिया। दस मिनट बाद बस के कंडक्टर ने सभी सवारियों को वापस बस में चढ़ने के लिए कहा, लेकिन ज़फ़र अभी नहीं आ पाया था, तो आरिफ ने कंडक्टर को पाँच मिनट और रुकने के लिए मुश्किल से ही सही पर राज़ी कर लिया। पाँच मिनट ख़त्म होते उससे पहले ही ज़फ़र दौड़ता हुआ बस में चढ़ गया। आरिफ मुस्कुराते हुए, बड़ी देर कर दी जनाब, लगता है दिल दिया गल्ला बड़ी लंबी चली। ज़फ़र, पूछो मत, बहुत ही ज़बरदस्त, अब तक सांस फूल रही है। आरिफ एक पल तक उसे देखता रहा और फिर दोनों ठठाकर हंस दिए।
इसी तरह सफ़र कटने लगा। आजमनगर से फारूक नगर के बीच ग्यारह घंटे का फासला था जो आरिफ का बड़े मज़े से कट रहा था। अब बस फारूक नगर पहुंचने वाली थी। उससे पहले पड़ते जंगल और पहाड़ियों को देखकर आरिफ बोला, वाह, शहर होते हुए भी यहाँ कितनी हरियाली है, कितने सुंदर नज़ारे यहाँ देखने को मिलते होंगे। प्रकृति की गोद में बसा हुआ एक सुंदर शहर, काश मैं यहाँ रह रहा होता। ज़फ़र, कभी कभी दूर से नज़र आती खूबसूरती पास से बहुत ही खतरनाक निकलती है आरिफ। आरिफ, अरे ऐसे क्यों डरा रहे हो जनाब? ज़फ़र, ये जंगल जाने कितने रहस्यों को खुद में समेटे हुए है। जंगली जानवरों के साथ साथ ऊपरी हवाओं का भी Saaya है इस जंगल में। आरिफ आश्चर्य के साथ, अच्छा, लेकिन आज तक मैंने तो कुछ सुना नहीं यहाँ के बारे में। ज़फ़र, वो इसलिए क्योंकि सरकार ने इस जंगल में वन्य जीव संरक्षण एक्ट के तहत आम जनता के जाने पर पाबंदी लगा दी है। सिर्फ आसपास के पेड़ों से ही ज़रूरतमंद लोग लकड़ियाँ काट सकते हैं। आरिफ, वाह ज़फ़र मियाँ, आपको तो बहुत जानकारी है यहाँ के बारे में। ज़फ़र, यहीं की तो पैदाइश है हमारी, बस नौकरी के चक्कर में बाहर रहते हैं। आरिफ, और आपका परिवार? ज़फ़र गहन उदासी के साथ, वो अब हमारे साथ नहीं है। आरिफ, ओह बुरा हुआ। ज़फ़र, लेकिन उम्मीद है जल्द ही वो हमारे साथ होगा। आरिफ चौंकते हुए, ओह अच्छा अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है। आरिफ को लगा था कि ज़फ़र का परिवार अल्लाह को प्यारा हो गया है। ज़फ़र, क्या हुआ? आरिफ हकलाते हुए, कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं। इन्हीं सब बातों में फारूक नगर का बस स्टैंड आ गया। इस वक्त रात के ग्यारह बज रहे थे। बस से उतरकर दोनों ने एक दूसरे से फिर मिलने का वादा किया और अपने अपने रास्ते पर चल दिए। जिनिस्तान में आरिफ के फारूक नगर में कदम पड़ते ही जिनिस्तान के एक हिस्से में ज़बरदस्त हलचल होने लगी, जिसकी वजह से वहाँ सोया पड़ा सदफ एकदम से जाग उठा। ये किस तरह का जलजला था? सदफ ने खुद से सवाल किया। फिर वो कुछ देर तक अपनी आंखें बंद किए बैठा रहा। एकदम से उसकी आंखों के सामने एक निशान चमक उठा। फिर वो ज़ोरों से चिल्लाया, नहीं, ये नहीं हो सकता, वो जिंदा नहीं हो सकता। उकुम्बी, उकुम्बी जल्दी आओ। तभी वहाँ मिस्र के पूर्व राजाओं जैसा पहनावा पहने एक Jinn प्रकट हुआ। सोने से लदे पड़े उस Jinn की आंखें पूरी तरह से हरी रोशनी में चमक रही थी और नाक के दोनों छेदों के बीच एक गहरी दरार नुमाया हो रही थी। आपने बुलाया सरदार? वो Jinn सदफ के सामने आदर से झुकते हुए बोला।
सदफ उस पर जोर से गरजा, तुमने तो कहा था वो निशान वाला बच्चा मारा जा चुका है, फिर आज अचानक वो निशान हमें फिर से चमकता हुआ क्यों और कैसे दिखा? उकुम्बी, सरदार विराल को भेजा गया था उस बच्चे को जन्म लेते ही मारने के लिए, और तो और वो उस बच्चे का मृत शरीर भी तो लाया था, वो जीवित हो ही नहीं सकता। विराल, अरे ओ निकम्मे जिन, यहाँ आ जल्दी। सदफ दहाड़ा। तभी वहाँ एक दो फुट का मरियल सा जिन प्रकट हुआ। बदन पर बेतरतीबी से एक अंगोछा लिपटा हुआ था। शरीर की खाल लिसलिसी सी, हाथ में चार पतली हड्डी सी उंगलियां, लंबे नुकीले कान, नाक की जगह केवल दो छेद थे, सिर पर दो चार चांदी जैसे बाल नुमाया हो रहे थे। मतलब देखने में पूरा घिनौना लग रहा था। विराल, हुकुम सरदार बुलाया आपने? सदफ, तुझे उस निशान वाले बच्चे को मारने भेजा था, क्या तूने उसे खत्म किया? विराल, हुकुम सरदार ने जो किया सिर पर रखकर बजाया विराल ने, निशान संग मारा बच्चा, काम न किया कच्चा विराल ने। सदफ जोर से गरजा, मरदूत कहीं के, फिर आज ये सब क्यों हो रहा है? विराल डरा सहमा सा एक और खड़ा सदफ को निहारे जा रहा था। सदफ ने अपनी उंगली उसकी तरफ की और उंगली से एक किरण निकलकर विराल से टकराई। विराल कांपता हुआ गायब हो गया। अब वहां सिर्फ धुआं ही नजर आ रहा था। अब सदफ उकुम्बी की तरफ मुखातिब हुआ और बोला, हमें इतने दिनों तक उस निशान का दीदार नहीं हुआ, आज अचानक हमारी नज़रों के सामने वो निशान चमक उठा। अपने स्फटिक में देखकर बताओ कौन है उस निशान का मालिक, और हमें लगता है वो हम लोगों के नज़दीक भी आ चुका है। सदफ का हुक्म मिलते ही उकुम्बी कोई जादुई अमल करता है, जिसके चलते उसके सामने गोल और बड़ा स्फटिक आ जाता है। उकुम्बी ने उस स्फटिक पर कुछ जादू किया और देखते ही देखते फारूक नगर के हिस्से उस गोले में दिखने लगे। चंद मिनटों बाद ही उस गोले में आरिफ का चेहरा नजर आने लगा, जिसे देखते ही सदफ के चेहरे का रंग उड़ गया। ऐसा कैसे हो सकता है? वही रंग रूप, वही चेहरा फिर से? नहीं नहीं, धोखा, मेरे साथ धोखा हुआ है। सदफ पागलों की तरह चिल्लाने लगा, जिसे देखकर उकुम्बी भी डर गया और वहां से गायब हो गया। अगर उस मौलाना ने मेरी शक्तियों पर बंदिश नहीं लगाई होती तो आज मैं यहाँ का सबसे शक्तिशाली जिन और इस तख्त का मालिक होता। अतिरा, ये सब तेरा किया धरा है, लेकिन कुछ देर और मुझे वापस मेरी सब शक्तियाँ मिल जाएंगी। तब तक मेरे गुलाम मेरा काम करेंगे। और ये कहकर सदफ ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। फिर अचानक से शांत होकर कुछ बुदबुदाने लगा। इसी के साथ उसकी आंखें पूरी तरह से सफ़ेद होकर चमकने लगी।
अजलान, अजलान, मेरे गुलाम सामने आओ। इसी के साथ वहाँ स्लेटी रंग का धुआं उठा। धुएं के छटते ही वहाँ एक आदम का जिन प्रकट हुआ, जिसका शरीर शेर का और चेहरा इंसान के जैसा था। सदफ ने उसे उसका काम समझाया और वो जिन जैसे आया था वैसे ही वहाँ से गायब हो गया। वही खंडहर वाला मोड़, वहाँ एक Saaya खड़ा हुआ था जिसके सामने नीली रोशनी से जगमगाता एक पतंगा उड़ रहा था। वो Saaya, बाबा साहेब, उसके कदम यहाँ पड़ते ही मेरे द्वारा बनाया गया सुरक्षा घेरा खत्म हो गया है। अब तक तो सदफ को उसके बारे में पता भी चल गया होगा। तुम्हें उसकी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखना है बेटे, एक वही हमारी आखिरी उम्मीद है। उसे कुछ हुआ तो सब खत्म हो जाएगा। उस चमकते पतंगे की ओर से आवाज़ आई, जी बाबा साहेब, आप निश्चित रहें, उस पर ज़रा सी भी आंच नहीं आएगी। वो Saaya बोला, जल्दी से जल्दी उसे उसकी ज़िंदगी के मकसद से रूबरू करवाओ, हमारे पास समय बहुत कम है। एक बार अगर सदफ ने अपनी शक्तियाँ वापस पा ली तो वो इंसानों पर कहर बनकर टूट पड़ेगा। अभी भी वो कम खतरनाक नहीं है। उसके गुलाम जिन्नों की फौज उसके साथ है। वो उन्हें भेजता रहेगा और परेशानियां पैदा करता रहेगा। वो पतंगा बोला, मेरे रहते हुए कोई भी गुलाम जिन उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता बाबा साहेब। जब उसे अपना मकसद पता चल जाएगा तब वो खुद भी काफ़ी सक्षम हो जाएगा। जल्द ही उसे सब कुछ पता चल जाएगा और मुझे उम्मीद है वो हमारा साथ ज़रूर देगा। वो Saaya बोला, ठीक है, अब तुम जाओ, सदफ के किसी जिन ने तुम्हें देख लिया तो बुरा होगा। ये कहकर वो पतंगा वहाँ से गायब हो गया। इसी के साथ उस साय ने चुटकी बजाई और वो भी हवा में गुम हो गया। आरिफ का होटल बस स्टैंड से केवल पाँच मिनट की दूरी पर था। उसने होटल जाकर चेक इन किया। रिसेप्शन पर ही अपने खाने का ऑर्डर देकर अपने रूम में जाकर फ्रेश होने लगा। थोड़ी देर बाद ही रूम सर्विस वाला लड़का उसका खाना रूम में रखकर चला गया। आरिफ ने जल्दी जल्दी अपना खाना खत्म किया। उस पर सफ़र की थकान हावी होने लगी थी, लेकिन आदत के अनुसार आसमान का दीदार करने के लिए उसने अपने कमरे की खिड़की खोली और सितारों से जगमग आसमान को निहारने लगा। तभी उसे किसी पक्षी के पंखों के फड़फड़ाने की आवाज़ सुनाई दी और चंद पलों बाद ही उसके कंधे पर एक पक्षी आकर बैठ गया। अचानक हुए इस वाक्य ने आरिफ को एकदम से डरा कर रख दिया और उसने उस पक्षी को दूर छिटक दिया। वो पक्षी जाकर बेड के सिरहाने पर बैठ गया। आरिफ ने जैसे ही उजाले में उस पक्षी को देखा वो उछल पड़ा। उस पक्षी को देखकर आरिफ खुशी और आश्चर्य के साथ उछल पड़ा।
अरे सिकंदर, तुम यहाँ तुम यहाँ पर इतनी दूर कैसे आए? तुम्हें आने किसने दिया? आरिफ उस पक्षी जिसका नाम उसने सिकंदर लिया था उसके पास बैठते हुए बोला। जवाब में सिकंदर फिर से उसके कंधे पर बैठ गया। ओ, तो तुम मुझसे मिलने इतनी दूर तक उड़कर आए? How sweet, लेकिन अब घर में सबको डांट पड़ेगी, तुम्हें कुछ हो जाता तो? आरिफ सिकंदर के सिर पर हाथ फेरते हुए बोला। सिकंदर का परिचय। ये पक्षी एक गोल्डन फिजेट प्रजाति का पक्षी था। जब यह आरिफ को मिला उस समय वो ग्यारहवीं कक्षा में था। एक दिन वो अपने घर के छोटे से गार्डन में लगे झूले पर बैठा गणित के कुछ सवाल हल कर रहा था। अचानक से ये प्यारा सा पक्षी उसकी बगल में आकर बैठ गया। जब आरिफ ने काफ़ी देर तक इस पक्षी पर अपना ध्यान नहीं दिया तो ये कभी उसके हाथ पर तो कभी उसके कंधे पर बैठकर उसका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश करने लगा। उसकी इस हरकत की वजह से आरिफ का ध्यान उसकी तरफ जाना लाजमी ही था। फिर क्या, आरिफ इसकी खूबसूरती देखकर मंत्रमुग्ध रह गया। इतना रंग बिरंगा पक्षी उसने पहली बार देखा था। साथ ही उसे ये बड़ा समझदार भी लगा। अब तो इस पक्षी का आरिफ के पास रोज़ का आना जाना लगा रहने लगा। आरिफ कहीं भी जाता यह उसके साथ होता। धीरे धीरे आरिफ के घर का सदस्य बन गया और आरिफ ने इसका नाम रखा सिकंदर, क्योंकि कभी भी इसे कैद में रखने की उन लोगों को ज़रूरत ही नहीं पड़ी। बादशाह की तरह जहां मन करता पहुंच जाता, लेकिन कभी कोई नुकसान नहीं करता। सिकंदर ने भी अपने सिर से आरिफ की गर्दन को सहलाया, जैसे कह रहा हो, जहां जहां तुम वहां वहां मैं। चल अब मुझे सो जाने दे, थकान से शरीर टूट रहा है और तू भी सो जा ड्रामेबाज सिकंदर। ये कहकर आरिफ ने अपने कमरे की बत्ती बुझा दी। एक उभरा हुआ सा लाल रंग का शीशा जिसके अंदर तैरती हुई एक परछाई, गौर से देखने पे पता चल रहा था कि वो परछाई एक लड़की की है। उसकी आंखें बंद है। अचानक से उसकी आंखें खुलती है और उनसे अश्क बहने लगते हैं। धीरे धीरे उस शीशे के अंदर पानी भरने लगता है। वो लड़की दर्द भरी आवाज़ में पुकारने लगती है, फैज़ल, मेरे फैज़ल, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। तभी झटके के साथ आरिफ उठ बैठा और उसने कमरे की लाइट जला दी। उसका दिल बहुत ज़ोरों से धड़क रहा था। इसी के साथ उसे अपने गले में खुश्की महसूस हुई। पास की टेबल से उसने पानी की बोतल उठाई और एक ही सांस में उसने खाली कर दिया। उफ, ये कैसा सपना था। आज तक ऐसा कोई भी सपना नहीं आया। और वो कौन थी जो फैज़ल को पुकार रही थी? लगता है उस डायरी का तगड़ा ही नशा हो गया है मुझ पर। अब तो सपने भी आने लगे हैं।
सो जा आरिफ, सुबह फारूक नगर की खाक छाननी है तुझे। ये कहकर आरिफ ने जैसे ही लाइट ऑफ की, अपने सामने देखते ही उसके होश उड़ गए। सामने की दीवार पर उसे जलती हुई लाल आंखें दिखाई दी। उसने हड़बड़ा कर लाइट का स्विच ऑन किया, लेकिन लाइट ही नहीं जली। बार बार स्विच ऑन ऑफ करने पर भी वही हाल था। वो आंखें धीरे धीरे आरिफ के नज़दीक आने लगी। इसी के साथ ही आरिफ को लगा जैसे उसके हाथ पैरों में लकवा आ गया हो। वो उन्हें हिला नहीं पा रहा था। कमरे का वातावरण अचानक से गर्म हो गया। जैसे जैसे वो आंखें पास आती जा रही थी, गर्मी बढ़ती जा रही थी। तभी आरिफ को अपनी गर्दन पर किसी के खुरदुरे और कड़क हाथों का दबाव महसूस हुआ। धीरे धीरे उन हाथों का दबाव बढ़ता जा रहा था। इसी के साथ गर्मी भी बढ़ती जा रही थी। आरिफ की आंखें मुंदने लगी। होश गुल होने से पहले उसने देखा कि अचानक से सिकंदर ने उस अजीब से साए पर हमला कर दिया और वो Saaya उससे दूर जा गिरा। अब आरिफ पूरी तरह से बेहोश हो चुका था। आरिफ के बेहोश होने के बाद सिकंदर ने अचानक से उस साए पर हमला कर दिया और इसी के साथ वो खुद भी एक सफ़ेद साए में बदल गया। उस काले साए ने उस सफ़ेद साए पर अपनी जादुई ऊर्जा से वार किया। उसके वार को रोकते हुए उस सफ़ेद साए ने उस काले साए पर अपनी ऊर्जा फेंकी। ये ऊर्जा इतनी ज़बरदस्त थी कि वो काला Saaya खिड़की से होता हुआ कमरे से बाहर जा गिरा और अपने असली रूप में आ गया। वो अभी भी अपने बाएं सीने को पकड़े हुए ज़मीन पर पड़ा हुआ था। सफ़ेद Saaya, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई आरिफ पर हमला करने की? जिन अजलान, अजलान, सरदार का हुक्म तामील हमारी। सफ़ेद Saaya, तुम्हारी कौम तुम्हारी इस गुलामी भरी ज़िंदगी पर लानत भेजेगी अजलान। और ये कहते हुए सफ़ेद साए ने अपने अंगरखे में से एक ताबीज़ निकाला और एक अमल करते हुए उसे अजलान के सामने कर दिया। अजलान एक काला गाढ़ा धुआं बनकर उस ताबीज़ में कैद हो गया। बाकी गुलामों के साथ चैन से रहो अजलान, खुदा तुम्हें सीधी अक्ल बख्शे। ये कहते हुए वो सफ़ेद Saaya वापस सिकंदर में बदलकर आरिफ के कमरे में चला गया। अजलान के ताबीज़ में कैद होते ही इधर सदफ के शरीर से भी एक काला धुआं निकला और हवा में गुम हो गया। इसी के साथ सदफ को थोड़ी सी कमज़ोरी महसूस हुई। वो ज़ोर से चिल्लाया, नहीं अजलान, तुम भी नाकामयाब नहीं हो सकते। सुबह आरिफ की नींद अपने फ़ोन के बजने से खुली। बंद आंखों से ही उसने फ़ोन अटेंड किया। उधर से आती हुई आवाज़ उसकी पूरी नींद उड़ाने के लिए काफ़ी थी। भाईजान कहाँ हो आप? बिना किसी को बताए इस तरह कोई गायब होता है क्या? दादी को देखो कितना परेशान है। थोड़ी अक्ल वक्ल है या वो भी बेख्याली में बेच दी?
एक के बाद एक सवालों की बौछार ने आरिफ के होश गुल कर दिए। जाहिदा, जाहिदा ज़रा सांस तो ले लो, एक साथ इतने सवाल कौन पूछता है भला। फिर भी मैं बता देता हूँ कि अचानक से एक काम आ गया था, इसीलिए शहर से बाहर आया हूँ। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, दादी से कहना बिल्कुल भी चिंता न करे। अब मुझे देरी हो रही है, इसलिए मैं फ़ोन रख रहा हूँ। अपना ध्यान रखना, खुदा हाफिज़। ये कहकर आरिफ ने फ़ोन काट दिया और समय देखा तो दस बज रहे थे। उफ़, कितना लेट सोकर उठा हूँ मैं, ऊपर से उस जासूस गोपीचंद के सवाल। इस तूफान मेल के सवालों के जवाब कौन देता। यही सही है, वैसे भी मेरा सिर इतना भारी हो रहा है जैसे पूरी रात सोया नहीं हूँ। और ये सोचते ही उसे रात का वाकया याद आने लगा। या खुदा, क्या वो सच था या फिर सपना? सपना ही होगा, वरना मैं यहाँ जिंदा थोड़े ना बैठा होता। यार, इतने अजीबो-गरीब सपने, ये कैसे अजीब इत्तेफाक हो रहे हैं। यहाँ आते ही आरिफ के दिमाग में कुछ और बातें आती, उससे पहले ही सिकंदर आकर उसके कंधे पर बैठ गया। अरे आओ सिकंदर मियाँ, कैसे मिजाज हैं अब आपके? लगता है आप तो अपना ब्रेकफास्ट कर आए हैं बाहर से। आरिफ ने खुली खिड़की की तरफ देखा, फिर बोला, आप यहाँ तशरीफ़ रखिए, मैं भी जल्दी से नहा कर आता हूँ। आज का दिन बहुत बिजी जाने वाला है, चुपचाप से बैठे रहिएगा, कोई शरारत नहीं, समझे? ये बोलकर आरिफ बाथरूम में घुस गया। कमरे में ही नाश्ता वगैरह करके तकरीबन एक घंटे बाद वो होटल से बाहर खड़ा हुआ था। उसने सिकंदर को कमरे में ही छोड़ दिया था। उसे साथ लाकर वो लोगों के लिए कौतुक खड़े नहीं करना चाहता था। अब शुरू कहाँ से करूँ? किसी टैक्सी वाले से बात करता हूँ। मन ही मन विचार करते हुए वो टैक्सी स्टैंड की तरफ बढ़ गया। उसने एक टैक्सी वाले से पूछा, अरे भाई खंडहर वाले मोड़ पर चलोगे? ये सुनकर टैक्सी वाले के चेहरे पर ज़बरदस्त भाव आ गए। कुछ पलों तक वो आरिफ को किसी अजूबे की तरह देखता रहा। ओ भाई, मैंने कुछ पूछा? आरिफ ने टैक्सी वाले की आंखों के आगे चुटकी बजाते हुए कहा, नहीं, नहीं जा सकता। टैक्सी वाले ने दो टूक जवाब दिया। तो ऐसा पहले बोल देना था ना, इसमें इतना फुटेज खाने की क्या ज़रूरत थी। आरिफ उसे घूरता हुआ आगे बढ़ गया। इसी तरह उसने कई टैक्सी वालों से पूछा, लेकिन सबने वहाँ जाने से मना कर दिया। आरिफ ने झल्लाते हुए एक टैक्सी वाले से पूछा, भाई वहाँ जाने में सबको दिक्कत क्या है? टैक्सी वाला, लगता है साहब आप नए हैं यहाँ, लगता है इस इंटरनेट के ज़माने में भी आप बिना यहाँ के बारे में जाने चले आए। आरिफ, मतलब? तभी पीछे से आवाज़ आई, इनका मतलब हम बताते हैं आरिफ मियाँ। इसी के साथ चलते हुए ज़फ़र आरिफ के बगल में आकर खड़ा हो गया। फिर टैक्सी वाले से बोला, शाह गेट चलिए, और आरिफ को टैक्सी में बैठने का इशारा किया। वो दोनों टैक्सी में बैठे और टैक्सी चल पड़ी। आरिफ जो अब तक विस्मित और चुप था, ज़फ़र से बोल पड़ा, आप यहाँ क्या कर रहे हैं ज़फ़र मियाँ?
हमारे लिए तो बड़े ही नाज वाली दोस्ती की बात थी। साहिब, वो हमसे बोले, वजह तो बता दो। लगता है हमें देखकर आप खुश नहीं हुए मियाँ, ज़फ़र अपनी चीर परिचित मुस्कान के साथ कहा। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वो आपसे इतनी जल्दी मिलने की उम्मीद नहीं थी, इसीलिए चौंक गया था। आरिफ झेपते हुए जल्दी से बोल पड़ा, हाँ हाँ, हम मजाक कर रहे थे, जस्ट रिलैक्स। टैक्सी स्टैंड के सामने जो मिठाई वाले की बड़ी सी दुकान थी ना, वो हमारे पिताजी के दोस्त की है। बस यहाँ मिठाई खाने चला आया, फिर तुम पर नज़र पड़ी तो मिलने चला आया। ज़फ़र बोला, तो ये बड़ा अच्छा किया आपने। हाँ तो आप क्या कह रहे थे इस शहर के बारे में, और ये शाह गेट कौन सी जगह है जहाँ हम जा रहे हैं? आरिफ बोला। तब ज़फ़र ने बोलना शुरू किया, ये शहर तकरीबन नब्बे साल पहले एक नहर परियोजना के चलते दो भागों में बंट गया था। फ़िलहाल हम न्यू फारूक नगर में खड़े हैं और उस नहर के दूसरी तरफ ओल्ड फारूक नगर है, जहाँ की आबादी ना के बराबर है, और तुम्हारा खंडहर वाला मोड़ भी ओल्ड फारूक नगर में आता है। इन दोनों नगरों को जोड़ने का काम एक पुल करता है, जो कि मुश्किल से 300 मीटर लंबा होगा। न्यू फारूक नगर की तरफ वाले पुल के किनारे पर एक बड़ा सा दरवाज़ा बनाया गया है, जिसे शाह गेट कहते हैं। टैक्सी बस वहीं तक जाती है, उससे आगे पैदल ही जाना पड़ता है। आरिफ, पर ऐसा क्यों? पुल के उस पार जाने में क्या दिक्कत है? ज़फ़र कुछ देर तक चुप रहा, फिर बोला, शायद तुम्हें ये बात बकवास लगे, लेकिन यहाँ के लोग मानते हैं कि उधर जिन्नातों का बसेरा है। यहाँ तक कि लोग उधर का नाम तक लेने से कतराते हैं। नब्बे साल पहले जब ये नहर बनवाई थी, उसके बाद उधर की तरफ बड़े ही अजीब वाक़यात सामने आने लगे। लोग डर कर अपने मकान छोड़कर पुल के इस ओर आने लगे, क्योंकि ये एरिया बड़ा ही शांत था और विकसित हो रहा था। पर कब तक शांत रहता, इसलिए लोगों ने एक मौलवी साहब से इस बारे में बात की। मौलवी साहब ने इस पुल के गेट वाले किनारे पर कुछ अमल करके एक बंदिश लगवा दी और इस दरवाजे का निर्माण करवाने के लिए कहा। उन मौलवी साहब का नाम हज़रत शाह था, इसलिए इस गेट को शाह गेट नाम दिया गया। तभी टैक्सी वाला बीच में बोल पड़ा, सही कहा भाई आपने, लोगों का कहना है उनका नाम लेने से भी वो तुम्हारे पीछे पड़ जाते हैं। हमारे साथ ही का एक टैक्सी ड्राइवर है राम खिलावन, परसों ही एक गोरे साहब मतलब अंग्रेज़ को ज़्यादा पैसों के लालच में उधर ले गया। अंग्रेज़ तो वापस लौट आया, लेकिन बहुत ही बुरी हालत में, और वो राम खिलावन वो तो उसी नहर में डूबकर मर गया। ये सुनकर ज़फ़र एक गहरी सोच में पड़ गया। तभी आरिफ बोला, अच्छा ऐसा हुआ था क्या उन लोगों के साथ? टैक्सी ड्राइवर, पता नहीं साहब, राम खिलावन तो नहीं रहा और उस अंग्रेज़ की जीभ और हाथ की उंगलियां कटी हुई थी।
वो बता ही नहीं पाया बेचारा। पर ये हरकतें ज़रूर जिन्नातों की ही रही होंगी, वही इतने वहशी हो सकते हैं, इसलिए तो सब आपको घूर घूर कर देख रहे थे। ज़फ़र, ए भाई तू शांति से टैक्सी चलाना, क्यों फालतू में हमें डरा रहा है? आजकल का इंसान तो वहशीपन में सारी हदें पार कर रहा है, क्या तुम्हें नहीं पता? मैं भी यहीं का बाशिंदा हूँ, मैंने आज तक ऐसा कुछ नहीं सुना। बस वो एरिया नहर की वजह से अलग थलग पड़ गया है, इसलिए कुछ असामाजिक तत्व उधर रहने लग गए हैं और उन्हीं के द्वारा फैलाई गई अफवाह है ये सब। इन्हीं अफवाहों से डर कर लोग अपने पुराने मकानों को छोड़कर इधर आकर बस गए। आरिफ, तुम्हें डर तो नहीं लगा ना ये सब सुनकर? आरिफ ने ना में गर्दन हिला दी। सच में आरिफ को डर नहीं लगा था। उसने भी काफ़ी जगह घूमी थी कहानियों की तलाश में। किसी भी कम आबादी वाले क्षेत्र के पीछे लोग इसी तरह की अफवाह बना दिया करते थे। अब तक आरिफ उन दोनों की बातें सुन भी रहा था और नेट पर यहाँ के बारे में पढ़ भी रहा था, लेकिन नेट पर ऐसा कुछ नहीं था जो टैक्सी ड्राइवर और ज़फ़र ने जिन्नातों के बारे में कहा। पर आरिफ के दिमाग में एक बात खटक रही थी कि डायरी के अनुसार Jinnat तो वहाँ काफ़ी समय से रह रहे थे, फिर इस नहर के बनने के बाद लोग उनसे इतना खौफ क्यों खाने लगे? टैक्सी ड्राइवर, मानना नहीं मानना आपकी मर्ज़ी, मैंने तो बस आगाह कर दिया। और ये लो, बातों ही बातों में शाह गेट भी आ गया। वो दोनों शाह गेट के पास उतर गए। ज़फ़र ने आरिफ से पूछा, तुमने बताया नहीं तुम खंडहर वाले मोड़ पर क्यों जाना चाहते थे? आरिफ बोला, बताया तो था, यहाँ कहानी की तलाश में आया हूँ। अब जब पता चल ही गया है कि वहाँ की आबादी ना के बराबर है तो पहले यहाँ से ही शुरू करते हैं। फिर वो एक और चल दिया। ज़फ़र ने उस तरफ देखा तो वहाँ एक चाय की टपरी थी, वो भी आरिफ के पीछे पीछे चल दिया। वहाँ पहुंचकर आरिफ ने दो चाय का ऑर्डर दिया और चाय वाले से यहाँ वहाँ की बातें करने लगा। चाय वाले की उम्र पचास साल के आसपास रही होगी। साथ ही बात करने से आरिफ को पता चला कि वो बड़े ही बातूनी किस्म के इंसान हैं, इसलिए बातों ही बातों में आरिफ ने वो टैक्सी वाली बात छेड़ दी। आरिफ, चाचा मैंने सुना था कुछ दिन पहले एक टैक्सी वाले के साथ यहाँ कोई हादसा हो गया था। चाय वाला, हाँ बचवा, हुआ तो था ऐसा। दो लोग गए थे, उनमें से एक ही वापस आया, उसकी भी हालत बहुत ख़राब थी। दूसरा इस नहर में मिला था, बिल्कुल निचुड़ा हुआ, बड़ा ही अजीब लगा था मुझे। आरिफ, अच्छा किसने की होगी उन बेचारों की ये हालत? चाय वाला, हमें तो नहीं पता, पर लोग जिन्नातों के बारे में बात कर रहे थे। अब हमने तो कुछ देखा नहीं, तो कैसे कहें किसने किया।
आरिफ एक चाय की चुस्की लेते हुए, हम्म, बात तो सही है आपकी। अच्छा, क्या आपने उस खंडहर वाले मोड़ के बारे में कुछ सुना है? लोग कहते हैं वहाँ रहने वाले जिन्नातों की वजह से ही लोग अपने घर छोड़कर इधर आकर बस गए। ज़फ़र बिना इस बातचीत में दखल दिए चुपचाप अपनी चाय पी रहा था और उस नहर की तरफ बड़े ही गौर से देख रहा था। चाय वाला सोचते हुए, वो खंडहर के लाने बस इतना ही सुनो है कि Jinnat रहत है वहाँ, उते जावे को मतलब मौत होत है, और तो हमने कछु न सुनो। हाँ, हमरो पुरानो घर बीते हतो, बात हमरे पिताजी ने कही हती। यहाँ तो हमरे दादा आके बस गए हते। बापू ने एक दफ़ा बताई हती कि वहाँ ते इते आवे में समय बड़ो खर्च होतो, तो सभी लोग यहाँ आके बस गए। अब का सच्चाई है ई तो हमने ना पते, पर ई कियो बड़ो सही दादा ने। ऊ का है कि इते ही सब चीज़ पड़े है, अस्पताल, स्कूल, बैंक, काम की फैक्ट्री और ऊ का हत शहर को डेवलपमेंट भी तो इते की तरफ ही होत है। सब उते का है, बस दुई चार घर। अब उते अलग थलग पड़ो रहो कौन चाहेगो, हम तो यहाँ ही सही हैं। चाय वाला अपनी धुन में बोले जा रहा था, लेकिन आरिफ को अपने काम की कोई चीज़ नहीं मिली उसकी बातों में। फिर आरिफ ने ज़फ़र को उठने का इशारा किया। उसके बाद आरिफ आसपास लोगों से खंडहर के बारे में पूछता हुआ घूमने लगा। ज़फ़र तो केवल पिछलग्गू की तरह उसके साथ साथ चल रहा था। उसके बाद शहर में भी कई जगह जाकर उन लोगों ने पूछा, पर नतीजा सिफर रहा। इधर ज़फ़र आरिफ की बेचैनी देखकर मुस्कुरा रहा था। वो थक हार कर वापस उसी चाय की टपरी पर बैठ गया। ज़फ़र भी उसके बगल में बैठ गया। आरिफ, ज़फ़र मियाँ, आपका भी टाइम मेरी वजह से काफ़ी ख़राब हो गया, ऊपर से कोई रिजल्ट भी नहीं मिला, माफ़ी चाहता हूँ। ज़फ़र, बुझती शमा को ईंधन का काम देती है, एक दोस्ती ही खराबों में भी आराम देती है। कुछ समझे? आरिफ, बिल्कुल समझ गए मुझ गरीब के गालिब मियाँ। तभी तो चाय वाला फिर से उनके पास आया और बोला, बचवा कछु ज़्यादा ही परेशान दिखे हो। वो खंडहर के काजे अगर इतके ज़रूरी काज है तो वहाँ पुरानी मस्जिद के मौलवी साहब तोरी मदद कर सके हैं, बिन्ने ज़रूर पतो होगो ई के बारे में। आरिफ, चचा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप पहले ही बता देते तो यहाँ वहाँ क्यों भटकते हम। चाय वाला, मोहे लगो तू इते बीते हाथ मार के ऐसे ही चलो जाएगो, काय को तोरी जान खतरे में डारवे। बात कहूँ, वैसे भी उते जाने से सबने ही डर लगे, जो भी खुदे मजबूत होशियार समझे बीते जाओ तो मरो पाओ। अंग्रेज जैसो आवे लूलो लंगड़ो बनके, वाए बचावे वाले मौलवी साहब ही होते हैं। तोय देख के लगो नहीं तू हार मानेगो, या के मारे बता दियो सब।
आरिफ, आपने इतना सोचा, उसके लिए शुक्रिया चचा, हम अभी निकलते हैं मौलवी साहब से मिलने। चाय वाला जाने के लिए जैसे ही मुड़ा, उसकी आंखें एक पल के लिए पूरी काली होकर फिर से सामान्य हो गई। ज़फ़र, आरिफ मियाँ ज़रा वक्त पर भी गौर कर ले, रात होने वाली है, वहाँ कल चलते हैं। आरिफ, हाँ ये सही रहेगा, फिर मिलते हैं कल। ये कहकर दोनों वहाँ से चले गए। आज की रात आरिफ की बड़े ही चैन से गुजरी थी। दूसरे दिन नियत समय पर आरिफ शाह गेट के पास खड़ा था। काफ़ी देर तक उसने ज़फ़र का इंतज़ार किया। जब वो नहीं आया तो आरिफ ने अकेले ही आगे बढ़ने का सोचा। उसने एक लंबी सांस ली और पुल पर अपने कदम बढ़ा के चल दिए। उसने पहले ही मस्जिद का रास्ता उस चाय वाले से जान लिया था। लंबे लंबे डग बढ़ता हुआ वह बेपरवाही से आगे बढ़ रहा था। तभी उसकी नज़र पानी से भरी नहर पर पड़ी और वो चिहुक गया। यहाँ तक आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। कहानी लंबी होने की वजह से कहानी को तीन भाग में डिवाइड किया गया है और बहुत जल्द ही आपको इस कहानी का तीसरा और आखिरी भाग भी देखने को मिलेगा। तब तक के लिए आप इस कहानी को एंजॉय कीजिए। मिलती हूँ आपसे इसी कहानी के तीसरे और आखिरी भाग के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।